खीरी थाना के अंतर्गत शारदा नहर में तीन दिन बाद तैरता मिला सिपाही उत्तम पाल का शव। सूचना पर पहुँचे थाना अध्यक्ष विमल गौतम ने शव को गोताखोरों की मदद से नहर से बाहर निकालकर मोर्चरी पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। आपको बताते चले कि बीते तीन दिन पहले सिपाही उत्तम पाल अपने दोस्त राजेंद्र सिंह के साथ पिकनिक मनाने शारदा बैराज पर आए थे। दोस्त राजेंद्र सिंह ने बताया कि नशे की हालत में उत्तम पाल अपनी चप्पलों को शारदा नहर के ऊपर रखकर पानी की तरफ शारदा मैया की जयकार करते हुए पानी में पैर हाथ धुलने की नीयत से नीचे गए। अचानक पैर फिसला और वह नहर में गिर गए। बचाने का पूरा प्रयास किया गया, लेकिन जब तक आसपास के लोगों को सूचना दी गई तब तक उत्तम पाल नहर में डूब चुके थे।